नमस्कार, तथ्य में आपका स्वागत है। मैं हूं मनीष अवस्थी। जी हां, तथ्य में आज बात होगी ई रुपए की। क्या है ई रुपया? भारतीय रिजर्व बैंक आज यानी एक दिसंबर को रिटेल डिजिटल रुपी यानी कि ई रुपी के पायलट प्रोजेक्ट को लॉन्च कर दिया है। पायलट प्रोजेक्ट में डिजिटल रुपी क्रिएशन, डिस्ट्रीब्यूशन और रिटेल यूज की पूरी प्रोसेस को बारीकी से परखा जाएगा। इस टेस्ट से मिली लर्निंग पर रिटेल डिजिटल रुपी में बदलाव होंगे और फिर सभी के इस्तेमाल के लिए इसे जारी किया जाएगा। आरबीआई ने कहा कि पायलट में ग्राहकों और व्यापारियों के क्लोज्ड ग्रुप होंगे जो चुनिंदा स्थानों को कवर करेगा। ई रुपी का डिस्ट्रीब्यूशन बैंकों के माध्यम से किया जाएगा। यूजर इसे मोबाइल फोन और डिवाइसेस में डिजिटल वॉलेट में रख सकेंगे। डिजिटल वॉलेट से पर्सन टू पर्सन या पर्सन टू मर्चेंट ट्रांजैक्शन भी किया जा सकेगा। मर्चेंट को क्यूआर कोड से भी पेमेंट किया जा सकेगा। सबसे पहले समझें आखिर ई रुपया होता क्या है। ई रुपी करेंसी का डिजिटल रूप है जो ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी पर आधारित है। ये दो तरह की, सीबीडीसी होलसेल और सीबीडीसी रिटेल। इसकी वैल्यू भी मौजूदा करेंसी के बराबर ही होगी। इसको भी फिजिकल करेंसी की तरह ही एक्सेप्ट किया जा सकेगा, यानी कि लिया जा सकता है। ई रुपये को मोबाइल वॉलेट में भी रखा जा सकेगा। इसे रखने के लिए बैंक के खाते की जरूरत नहीं होगी। एक नवंबर को आरबीआई ने होलसेल ई रुपी का पायलट लॉन्च किया है। यह केवल बड़े वित्तीय संस्थान जिसमें बैंक, बड़ी नॉन बैंकिंग फाइनेंस कंपनियां और दूसरे बड़े सौदे करने वाले संस्थानों के लिए है। इसके लिए एसबीआई, बीओबी यानी bank of Baroda, union bank, HDFC, ICICI, Kotak Mahindra bank, yes bank, IDFC first bank और एचएसबीसी को चुना गया है। सीबीडीसी रिटेल को आज लॉन्च किया गया। पैसों के अन्य रूप में कन्वर्ट हो सकेगा ये रुपी। तथ्य में जानिए, आपके लिए बेहद जानकारी जरूरी है कि आखिर ये रुपया होता गया। ई रुपी को पैसे के अन्य रूप में कन्वर्ट किया जा सकेगा। सीबीडीसी रिटेल पायलट के लिए आठ बैंकों को चुना गया है, लेकिन पहले चरण की शुरुआत चार शहरों में State Bank of India, ICICI bank, Yes bank और आईडीएफसी फर्स्ट बैंक से होगी। इसके बाद bank of Baroda, union bank, HDFC bank और कोटक महिंद्रा सहित चार और बैंक इस पायलट में शामिल होंगे। चार शहरों में शुरू होगा पायलट। तथ्य में पायलट शुरू चार शहरों से होगा।
मुंबई, नई दिल्ली, बेंगलुरु और भुवनेश्वर को कवर करेगा और धीरे धीरे अहमदाबाद, गंगटोक, गुवाहाटी, हैदराबाद, इंदौर, कोची, लखनऊ, पटना और शिमला तक विस्तारित किया जाएगा। अधिक बैंकों और अधिक शहरों को धीरे धीरे शामिल किया जाएगा। ई रूपी ट्रांजैक्शन यूपीआई से आखिर कैसे अलग होगा? जी हां, तथ्य में जानिए। यूपीआई से ट्रांजैक्शन करने के लिए बैंक अकाउंट में पैसा जमा होना चाहिए। इसके लिए या तो हमें खुद फिजिकल करेंसी को अकाउंट में डिपॉजिट करना होगा या फिर कहीं से अपने बैंक अकाउंट में पैसे ट्रांसफर करवाना होगा। इसका मतलब यह है कि किसी न किसी एक बार फिजिकल करेंसी अकाउंट में डिपॉजिट करनी ही होगी, तभी ये ट्रांसफर पॉसिबल यानी कि मुमकिन हो पाएगा। लेकिन ई रुपये आने के बाद एक बार फिर फिजिकल करेंसी को अकाउंट में नहीं डालना होगा। ई रूपी ट्रांजैक्शन में बैंक अकाउंट की जरूरत ही नहीं होगी। आरबीआई फिजिकल करेंसी की जगह सीधे डिजिटल वॉलेट में पैसा ट्रांसफर होगा। इसका मतलब है कि आप अभी जिस तरह से अपने पॉकेट में नोट रखते हैं उसकी जगह वॉलेट में ई रूपी रखेंगे और एक दूसरे को पेमेंट कर सकेंगे। ये डिजिटल वॉलेट बैंक द्वारा मुहैया कराया जाएगा। इसकी पूरी प्रोसेस क्या होगी, आने वाले दिनों में जब ये पूरी तरह से लॉन्च होगा तो ज्यादा साफ हो जाएगा। जी हां, तो हो गया आपका रुपया डीजी रुपया, ई रुपया, क्योंकि हम एक डिजिटल इकोनॉमी की ओर अग्रसर हैं। तथ्य में आज के लिए फिलहाल इतना ही। नमस्कार।